तो बाबा साहब Ambedkar ने जब सारी जानकारी ली और बुद्ध की सारी जानकारी उन्होंने सीखी और महापुरुषों की सारी जानकारी सीखी, तो उन्होंने ये पाया कि सारे महापुरुष और बुद्ध और बुद्ध से पहले के लोग और स्वयं बाबा साहब भी जिस सभ्यता के, जिस नागरिकता के वाहक हैं उसको समण बोलते हैं, यानी कि हम समण हैं। श्रमण करके इस्तेमाल किया उन्होंने, वो उन्होंने संस्कृत वर्ड लिया है, पर समण करके पाली के अंदर हम समण संखति के मालिक रहे हैं, समण सभ्यता के, समण नागरिकता के मालिक रहे हैं और सारे के सारे हम समण हैं। तो ये जानकारी आने के बाद भी हम लोगों का उद्धार नहीं हुआ और जो बाबा साहब Ambedkar हमको अधिकार लेके आए थे वो अधिकार हमारी आंखों के सामने से ही जाने लगे, जाने लगे। हम देख रहे हैं कि जा रहे हैं और रोज जा रहे हैं, कोई ना कोई, कोई ना कोई अधिकार रोज जा रहा है, रोज जाता है, रोज, और बड़े तरीके से जाता है। हमारे ही लोगों को चर्चा में उलझा दिया जाता है और अधिकार हाथ से निकल जाता है। पर हम इसको बचा क्यों नहीं पा रहे हैं? इस बचाने की या ना बचाने की जो कुंजी है वो आज संविधान का दिन है, संविधान में निहित है, संविधान में बताया गया है। क्योंकि आज वकीलों का दिन है, आज जो संविधान के पंडित हैं, संविधान के जानकार हैं, संविधान के ज्ञानी हैं, संविधान के यानी हैं, संविधान के जानकार हैं, नॉलेजेबल आदमी हैं, मास्टर्स हैं, प्रोफेसर हैं संविधान के, आज उनका दिन है। तो संविधान में सारी बातें बिल्कुल स्पष्ट करके लिखी हुई हैं। और हमारे जितने भी संवैधानिक लोग हैं, खासतौर से जज हैं, रिटायर्ड जज जज हैं या जो वकील हैं या जो इस संबंधित संविधान से संबंधित काम कर रहे हैं, वो सारे के सारे जानते हैं कि संविधान में क्या लिखा है क्या नहीं, पर आधी प्रैक्टिस करते हैं, आधी नहीं करते हैं। आधी प्रैक्टिस कैसे करते हैं? संविधान का सीधा सा मतलब होता है सम विधा और णय, संविधान या संविधान, यानी सम माने समता, जिससे समण शब्द बना हुआ है, और विधा माने होगी जानकारी, विशेष धारण। विधा का मतलब होता है विशेष धारण, और ण लगा दें बाद में या न लगा दें तो वो नाउन बन जाता है, यानी कि ऐसे सिद्धांत जो समता के आधार पर धारण करने के लिए विशेष रूप से बनाए गए हैं या हैं, और उसी को संविधान बोलते हैं। और जो सम पे ना आधारित हो उसको विसंविधान बोलते हैं, यानी जो विषमता पे या असमानता पे आधारित हो तो असंविधान या विसंविधान करके बोला जाता है। तो संविधान बेसिकली भारत के पुराने लोग जो समण हैं उनकी मूलभूत किताब है, उनका मूलभूत ग्रंथ है। जितने भी समण लोगों ने सिद्धांत बनाए, जितने विनय बनाए, जितने नियम बनाए, जो भी चीज़ उन्होंने बनाई, सारी की सारी वो बुद्ध ने विनय पीटक में डाली, tripitika में डाली, और वहाँ से उठा के बाबा साहब ने संविधान में डाली, और दुनिया में यही संविधान संविधान चलता है, यही कॉन्स्टिट्यूशन चलता है। कोई भी दुनिया का आदमी अगर समता पे।